Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार, अगर आप MBA एस्पिरेंट हो और अगर आप CAT, XAT, IFT कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और अगर आप आरसीज के अंदर स्ट्रगल कर रहे हो, सो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि बहुत ही लिमिटेड टाइम के अंदर मैं आपको कुछ क्विक आरसी की टिप्स देने वाला हूं जिसके बेसिस पे आप अपने आरसीज को इंप्रूव कर सकते हो। सो यार डेफिनेटली अगर आप स्ट्रगल कर रहे हो तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि ऐसी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इसके ऊपर हम डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। अगर फ्रेंड्स मैं सबसे पहले बात करूं, सबसे पहली टिप है कि अगर आपको आरसी में कोई शॉर्टकट चाहिए तो सबसे पहला शॉर्टकट ये है कि कोई शॉर्टकट नहीं है, यानी कि आपको गुड रीडिंग हैबिट बनानी पड़ेगी। आरसी कोई एक ऐसा टॉपिक नहीं है जिसको पढ़ के हो जाएगा। आरसी एक स्किल है जो तभी बनेगी जिसपे आप बहुत अच्छी खासी मेहनत करोगे। तो जितनी जल्दी आप एक गुड रीडिंग हैबिट बना लोगे उतना अच्छा आपके लिए। बहुत सारे न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स पढ़ो, मैगजीन्स पढ़ो, बुक्स पढ़ो, आर्टिकल्स पढ़ो, जर्नल्स पढ़ो, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके उतना पढ़ो, बिकॉज इस चीज का कोई शॉर्टकट नहीं है। रीडिंग स्किल आपको डेवलप करनी पड़ेगी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है कि बहुत सारे बच्चों को बहुत ज्यादा नफरत होने लग जाती है, अरे इतने बड़े आरसीज हैं, हम नहीं पढ़ पाएंगे, हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। सो प्लीज आप सबके से एक रिक्वेस्ट है, instead of hating RCs start loving them. आप उनको एक एनिमी की तरह मत ट्रीट करो, अपने बेस्ट फ्रेंड की तरह ट्रीट करो, बिकॉज एक आरसी सॉल्व करने में मिनिमम चार से पांच क्वेश्चंस आप सॉल्व कर लोगे। सो, और आपको इन्वॉल्व होना पड़ेगा पैसेज से। इवन इनफैक्ट यार अगर आपको पढ़ने में अच्छा नहीं भी लग रहा है तो प्रिटेंड करो कि हाँ यार, जो आप अपने माइंड को प्रोग्राम करो कि जो आप पढ़ रहे हो वो कुछ इंटरेस्टिंग है, यूजफुल है, आपको हेल्प करेगा आपके गोल अचीव करने में, आपके नॉलेज में ऐड करेगा, आपकी विजडम में ऐड करेगा। सो, अगर आप इस अप्रोच से आरसी करोगे तो आपका एक इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा आरसीज के अंदर। इंस्टेड अगर आप इस अप्रोच से करोगे कि यार ये तो बहुत ही लंबे होते हैं और मेरे बस की नहीं है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, तो आपकी परफॉर्मेंस नहीं आएगी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, डेवलप स्पीड ग्रेजुअली। अब कुछ प्रॉब्लम होती है बच्चों की कि वो पहले दिन से ही स्पीड के ऊपर फोकस करने लग जाते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। जनरली होता क्या है, जब भी आप आरसीज की प्रैक्टिस करना शुरू करते हो तो इनिशियली बच्चों को 10 मिनट, 20 मिनट, इनफैक्ट 30 मिनट तक भी लग जाते हैं एक आरसी सॉल्व करने में, डिपेंडिंग उनका स्किल सेट कैसा है। और उस पर वो बहुत ज्यादा डिमोटिवेट हो जाते हैं सोच के कि यार एक्चुअली हमारी तो परफॉर्मेंस ही नहीं आ रही, हम पेपर में तो कर ही नहीं पाएंगे, हमें छोड़ देना चाहिए। ऐसा नहीं है, स्पीड बनने लग जाएगी जितना आप प्रैक्टिस और एफर्ट्स करोगे ओवर द टाइम. आप जो आरसी 20, 25, 30 मिनट में कर रहे हो वो with in six to seven minutes कर लोगे। सो ये स्पीड जब आपकी बनेगी, you have to focus on accuracy as well. यानी कि ऐसा ना हो कि स्पीड बनाते बनाते एक्यूरेसी चली जाए। तो यानी कि स्पीड को धीरे धीरे बढ़ाना है और एक्यूरेसी के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करना है। इनफैक्ट चाहे आप आरसी में पाँच में से सिर्फ दो ही क्वेश्चन कर पाओ, लेकिन दो क्वेश्चन करेक्ट होने चाहिए, एक्यूरेट होने चाहिए। ऐसा ना हो आप पाँच में से चार कर दो, दो सही और दो गलत है। उसके बाद है फ्रेंड्स, जिसका मैंने दोबारा आपको बताया था कि कोई शॉर्टकट नहीं है। आरसीज एक ऐसी चीज है जिसको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ही बेटर आपकी परफॉर्मेंस होगी। सो, इसके लिए मैं आपको कुछ सोर्स बता रहा हूं। अब सोर्स क्या है कि आप जो भी एग्जाम के लिए टारगेट कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर आप CAT को टारगेट कर रहे हो, जैट को टारगेट कर रहे हो, तो इनके पास्ट ईयर पेपर्स डाउनलोड कर लो। फॉर एग्जांपल एक काम करो, CAT के 2017 से लेकर 20 तक के पेपर्स डाउनलोड कर लो, जैट के भी जितने मिले उतने डाउनलोड कर लो और उनसे हर रोज एक एक आरसी प्रैक्टिस करो। उससे क्या होगा, आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड होने लग जाएगा कि एग्जाम में एक्चुअली किस टाइप के आरसीज आते हैं। इसके अलावा एक से दो आरसीज डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करो, जो भी मटेरियल आपके पास है, किसी भी चीज को जो आप रेफर कर रहे हो उससे कोशिश करो कि आप एक से दो आरसीज डेली बेसिस पे सॉल्व करो एंड हो सके तो टाइमर लगा के सॉल्व करो ताकि आपकी अंडर प्रेशर परफॉर्म करने की स्किल बननी शुरू हो जाए। एंड अगर आपने जस्ट अभी स्टार्ट किया तो बिल्कुल मत घबराना। आरसी स्किल बनाने के लिए यार मिनिमम हमें 300 से 400 आरसीज प्रैक्टिस करने हैं एग्जाम में जाने से पहले। सो, जब तक आपके ये सारे आरसीज प्रैक्टिस ना हो जाए तब तक बिल्कुल भी ये मत सोचना कि मेरी आरसी में परफॉर्मेंस नहीं आ रही है। उसके लिए आपको क्या करना है, और ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमें कि ये प्रोसेस बहुत जरूरी सीखना है, learn the process of elimination. कोई आपको बताएगा इस स्ट्रैटेजी से कर लो, बी स्ट्रैटेजी से कर लो, सी स्ट्रैटेजी से कर लो। सबसे बढ़िया अगर कोई स्ट्रैटेजी है आरसी सॉल्व करने की या एप्टीट्यूड एग्जाम के अंदर किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की, वो होती है प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन। तो चाहे आप जनरल क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, यहाँ पे आपको मेन आइडिया बताना होता है, या स्पेसिफिक क्वेश्चन जहां आपको स्पेसिफिक डिटेल्स बतानी होती है, वहां पे आप प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन ही फॉलो करो, because इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी in choosing the correct answer. Initially जब आप ये सॉल्व करने शुरू करोगे तो हो सकता है कि आउट ऑफ फाइव ऑप्शंस आप सिर्फ एक या दो ऑप्शंस ही एलिमिनेट कर पा रहे हो और तीन ऑप्शंस के अंदर कंफ्यूज हो जाओगे। उसके बाद फ्यूचर में हो सकेगा कि आप तीन ऑप्शंस एलिमिनेट कर पा रहे हो और दो ऑप्शंस के अंदर कंफ्यूज हो जाओगे। लेकिन और जब आपकी साउंड अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, रीडिंग की स्किल आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी, तो आप पांच में से चार ऑप्शंस एलिमिनेट करके अपने करेक्ट आंसर तक काफी हद तक पहुंच जाओगे। फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप है हमारे पास कि जब भी हम आरसी पढ़ रहे होंगे तो हमें जनरल आइडियाज एंड पर्पस को जरूर फाइंड आउट करना है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जनरल आइडिया से एक्चुअली क्या होता है, जब भी आप पैसेज पढ़ो हमेशा हर लाइन को या हर पैराग्राफ को क्वेश्चन करो कि ऑथर ने ये क्यों लिखा है, ऑथर इसके थ्रू क्या कन्वे करना चाह रहा है। You do not have to read the passage like a reader, but you have to read the passage like an author, कि ऑथर ने एक्चुअली ऐसा लिखा है तो ऑथर क्या बोलना चाह रहा है। So reading would be much better if you are able to comprehend the general ideas. अगर जनरल आइडियाज आप समझ जाओगे कि पैसेज के अंदर क्या है, इससे आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा कि ऑथर किस चीज से एग्री कर रहा है, किस चीज से डिसएग्री कर रहा है, और इसके बेसिस पे आपको inference based questions as well as जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस है, दोनों के दोनों को सॉल्व करने के लिए काफी हेल्प मिलेगी। तो ये कभी भी हो सकता है जब आप बहुत एक्टिवली और प्रोएक्टिवली रीड कर रहे हो और हर एक लाइन, हर एक वर्ड जो आप पढ़ रहे हो वो आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो रहा है।
तो फ्रेंड्स ये थी कुछ क्विक टिप्स जिसके बेसिस पे आप अपने आरसीज इंप्रूव कर सकते हो। अगर आपको ये टिप्स अच्छी लगे तो आप प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। ऐसी वीडियोस हम फ्यूचर में भी बनाते रहेंगे। प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलूंगा। Thanks a lot, all the best, God bless you.